इसी बीश में प्यूश गोयल की प्रदिव्याग। नारी शक्ती को सनमान दिलाया, देश के यूआ यूट्यों को धेड़ सारे अफसर देने का काम किया और हमारे किसानों को एक वहतरीन भविश्य के लिए बहुत सारे अलग-अलग तकार के स्योग से आज भारत अमरित काल में विक्सित भारत बनने के लिए संकल्प, नए संकल्प के साथ खड़ा हुआ है, देश की चंता, पूरी तरीके से प्रदान मंत्री मोदी जी को आशरवाद देने के लिए, इस चुनाओं में बाहर उत्री थी, और मेरा पूरा विश्वास है कि प्रदान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में, फिर एक बार मोदी सरकार, फिर एक बार देश की सेवा, 24 घंटे सातों दिन 24 बाई 7 विक्सित भारत 2047 तक बने, उसके लिए जो मान्य प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संकल्प लिए, जो भारतिय जन्ता पार्टी और NDA के एक-एक कारिकरता ने परिश्रम किया है, उसका आज मत्दाताओं द्वारा आशिरवाद भरफूर मिलेगा, और देश में पुना एक बार, मोदी जी के नेत्रों तुमें, एक इमानदार, गर्थुत्ववान और देशवग सरकार, आज स्थापित होगा। अच्छा चुनाओं लड़ने का प्रयास किया, भारतिय जन्ता पार्टी और हमारे महायूती के सभी गटक दलों ने बहुत मिल जुलकर, एक बढ़िया चुनाओं, एक ऐसा चुनाओं प्रक्रिया जो हर शेत्र में हम पहुँचे, चुनाओं शेत्र में हर व्यक्ति से संप करने की कोशिश के, तो प्यूश गोयल कह रहे हैं, देश में एक बार फिर से इमानदार सरकार बनेगी और NDA की बापसी हो रही है, इस बात को BJP अपने लिए तैम मान रही है,